हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, अपने घर पर सुरक्षित होंगे। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल janwani classes में, जहां पर हम पढ़ते हैं मैथमेटिक्स फॉर ग्रेजुएशन। एंड इस क्लास में हम पढ़ेंगे B S C third semester के जो भी आपके डाउट्स थे सेकंड बुक में। सेकंड बुक है आपकी mathematical methods and first book है अलजेब्रा। तो दोनों बुक्स के रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट्स थे उन सभी के रिप्लाई मैंने आप सभी के कर दिए। जिनके कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करने थे वो भी मैं सभी को कर चुकी हूँ। जिनके डाउट्स ऐसे हैं कि जो आपने क्वेश्चंस पुट अप किए हैं या फिर एग्जांपल्स पुट अप किए कि दी इनका आंसर मैच नहीं कर रहा है या फिर ये वाले समझ में नहीं आ रहे, वो हम इस क्लास में कवर कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं, चैप्टर है आपका लाप्लास ट्रांसफॉर्म। लाप्लास ट्रांसफॉर्म की एक्सरसाइज टू का क्वेश्चन नंबर एट है, जो कि मैंने आपको होमवर्क से करने के लिए दिया था। क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है बोर्ड पे। तो इस क्वेश्चन में क्या करना था आपको, लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना था। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो ये कौन से वाली फॉर्म बन रही है, a to the power a t और फंक्शन ऑफ टी वाली फॉर्म बन रही है। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें किसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना होगा, फंक्शन ऑफ टी का। एंड then उसमें क्या करोगे आप, फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई कर दोगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे किसका, फंक्शन ऑफ टी का। Laplace transform of function of t है क्या, three cos sixty minus five sine sixty. अगर मैं आपसे पूछूं इसको सॉल्व करने के लिए तो इसको आप लिखोगे थ्री कांस्टेंट टर्म है बाहर लिख ली, Laplace transform of cos sixty minus five constant और Laplace transform of sine sixty. Sine cos eighty का लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है, p upon p square plus a square होता है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करोगे three into p upon p square plus a square. A की वैल्यू है कितनी, सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा, thirty six minus five constant term है साइन सिक्सटी। साइन एटी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कितना होता है, one upon p square plus a square. तो टर्म कितनी आ जाएगी, सॉरी टर्म कितना होता है ए अपॉन, तो ए की वैल्यू कितनी है सिक्स, तो a upon p square plus a square, a की वैल्यू है कितनी सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर कितना है, हो जाएगा थर्टी सिक्स। यहाँ से इसको सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा, three p minus five six thirty और अपॉन में टर्म कितनी आ जाएगी, p square plus thirty six. से फंक्शन ऑफ p, क्या कह सकते हो आप इसको, फंक्शन ऑफ p बोल सकते हो। सो इसमें क्या करेंगे हम, फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई कर देंगे। By first shifting theorem.
फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम क्या कहते हैं कि e to the power a t, e to the power a t और फंक्शन ऑफ टी जो कि आपको गिवन है three cos sixty minus five sine sixty, इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसके इक्वल होता है? इसका Laplace transform function of p minus a, और यहाँ पे e to the power a t होती है तो हम उसको लिखते हैं function of p minus a। एक बात बताइए, यहाँ पे a की वैल्यू कितनी है? माइनस टू है, तो जब यहाँ पे आप a के प्लेस पे माइनस टू पुट करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस टू हो जाएगा। यानी कि आपको क्या करना है, फंक्शन में p minus ए, यानी कि फंक्शन में p की जगह पे क्या पुट कर दोगे आप, p plus two put करोगे। तो इस वाले टर्म में p के प्लेस पे क्या पुट करना पड़ेगा हमें, p plus two. तो कर दीजिए, कितना आ जाएगा, three into p plus two minus thirty upon p plus two का whole square plus thirty six. Solve कीजिए, कितना हो जाएगा, थ्री पी, थ्री टू ज़ा six minus thirty and upon में कितना आ जाएगा, p plus two का whole square plus thirty six. Six minus thirty कितनी आ जाएगी आपके पास में टर्म, माइनस के ट्वेंटी फोर और अपॉन में कितना चल रहा है, p plus two का whole square plus thirty six. एक बार यहाँ से ऊपर देखना, इसको सॉल्व करोगे three p minus twenty four, नीचे वाले टर्म को सॉल्व करो, ये किसका होल स्क्वायर बन रहा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। सॉल्व करोगे ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B plus thirty six. तो सॉल्व करके कितना आ जाएगा, three p minus twenty four upon में आ जाएगा p square plus four p plus forty, that is our required answer. क्या प्रॉब्लम आई थी भाई इस क्वेश्चन को करने में? हम्म क्वेश्चन सॉल्व किया, कहीं भी मिस्टेक हो गई, डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दिया। मैंने आपसे कितनी बार बोला है, कोई भी क्वेश्चन अगर आप कर रहे हो उसमें प्रॉब्लम आ रही है तो बच्चे एक बार और करके देखा कीजिए, हो सकता है कि आपकी कैलकुलेशन में कहीं पे मिस्टेक हुई हो, ठीक है। तो अगर ये तो चलो छोटी छोटी गलतियां आप अभी क्लास में कर रहे हो, अपने होमवर्क में कर रहे हो, तो मैं यहाँ पे आपको करा रही हूँ, बट ये छोटी छोटी गलतियां करोगे क्या एग्जाम में भी आप, फिर तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना। तो इसलिए अपनी छोटी छोटी गलतियों पे ध्यान देना है, कहाँ आपकी कैलकुलेशन में मिस्टेक हो रही है, अवॉइड करना है ज़्यादा से ज़्यादा मिस्टेक्स को, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके उतनी कम मिस्टेक करने की कोशिश कीजिए, बल्कि ये कोशिश कीजिए कि आपसे मिस्टेक हो ही ना। अगर आप, मैंने आपको सॉल्यूशन कराया जहाँ आपने किया, एक बार वहाँ से मैच करना कि आपने कहाँ गलती की है, ठीक है, नोट करिए। देखिए इसके बाद में इसी एक्सरसाइज का एक क्वेश्चन और है, Laplace transform of cos five t आपको फाइंड करना है। अब आप में से कुछ स्टूडेंट्स का एक या दो का ये कमेंट आया था, दी एक बात बताइए इसको हम डायरेक्टली नहीं कर सकते क्या? तो बेटा मैंने आपको एक चीज बताई थी, इसके ऊपर लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि applying Applying change of scale property. तो मैंने आपको क्या कह रखा है कि सपोज that कोई एक क्वेश्चन है वो आपका कितने ही सारे फॉर्मूलों से सॉल्व हो रहा है, आपको पता है कि इस फॉर्मूले से भी हो जाएगा, इस फॉर्मूले से भी हो जाएगा, इस फॉर्मूले से भी हो जाएगा, लेकिन आप अपने मन का कब कर सकते हो, जब आपको सिर्फ ये कहा जाए कि find the Laplace transform of this term. But अगर आपसे ये बोल दिया जाए कि find the Laplace transform by applying change of scale property या फिर फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम या सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम, तो उस कंडीशन में आपको ये कंपलसरी हो जाता है कि जिस मेथड से वो आपसे करवाना चाह रहा है क्वेश्चन को, आपको उसी मेथड से उसको सॉल्व करना है। तो अगर आपसे कह रहा है कि by the change of scale property की हेल्प से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो आपको उसी की हेल्प से इसको शो करके दिखाना पड़ेगा, अदरवाइज आपको सॉल्यूशन जो है वो गलत माना जाएगा। ठीक है, अगर ऐसा हो रहा है एग्जाम में बैठ के कि भाई याद ही नहीं आ रहा, एग्जाम में बैठ के अगर ऐसा हो रहा है कि याद ही नहीं आ रहा कौन सा मेथड है ये चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी, हमें तो आता ही नहीं है, हमने तो किया ही नहीं है, जो मेथड आपको सुटेबल लगे उससे करके आ जाना। ठीक है, सो यहाँ पे देखिए आपसे क्वेश्चन में कहा है कि चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी का यूज करना है, तो चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी क्या कहती है लाप्लास ट्रांसफॉर्म के लिए कि अगर आपको फंक्शन ऑफ एटी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है तो सबसे पहले आप क्या करोगे, फंक्शन ऑफ टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे, और जब आप फंक्शन ऑफ टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकाल लोगे तो फंक्शन ऑफ एटी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसके इक्वल होगा, one upon a function of p upon a. यानी कि जब आप फंक्शन ऑफ टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे तो वो किसके इक्वल आएगा, फंक्शन ऑफ पी के। तो आपको अगर इस फॉर्म का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है तो आपकी टर्म क्या आ जाएगी, यानी कि जो ए है, टी का जो कोफिशिएंट है ए, वो कहाँ जाएगा अपॉन में, यानी कि वन अपॉन ए, और फंक्शन में जो आपका फंक्शन ऑफ पी आएगा उसमें आप पी को डिवाइड कर दोगे किससे, ए से। ठीक है, जो वैल्यू यहाँ पे होगी। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया हुआ है, cos five T, तो ए की वैल्यू कितनी है, फाइव है। तो सबसे पहले हमें लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका निकालना होगा, cos t का, और आप सभी को पता है cos t का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कितना होता है भाई, p upon p square plus a square. So by change of scale property, by change of scale property क्या कहती है, लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका, cos five T का, किसके इक्वल हो जाएगा, वन अपॉन ए, ए की वैल्यू कितनी है फाइव, और function of p upon a, function of p आपके पास में क्या आया, ये वाला आया, तो इसमें p को क्या करोगे, p पे p के प्लेस पे क्या पुट करोगे आप, p upon five, तो टर्म कितनी आ जाएगी यहाँ से देखना, p upon five p का स्क्वायर यानी कि p square upon five का स्क्वायर करोगे twenty five plus a square, यानी कि a की वैल्यू कितनी होती है, a तो आपका a रहेगा यानी कि a square. ठीक है, यहाँ से सोल्व करो, वन अपॉन फाइव टर्म कितनी आ जाएगी ये p upon five और अपॉन में कितना आ जाएगा p square plus twenty five a square और अपॉन में ट्वेंटी फाइव, ये ट्वेंटी फाइव आपका ऊपर चला जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो one upon five into five p upon पी स्क्वायर प्लस, एक सेकेंड बच्चे एक चीज रुकना, p square plus a square, एक सेकेंड यहाँ पे ध्यान देना, ए की वैल्यू कितनी है, वन है, तो यहाँ पे टर्म कितनी आएगी, वन आएगी ये, ठीक है, वन आएगी तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब सही है, फाइव की मल्टीप्लाई ऊपर कर दोगे तो फाइव पी और अपॉन में कितना रह जाएगा ये p square plus twenty five, five से फाइव कैंसिल आउट, तो आंसर कितना आ जाएगा p upon p square plus twenty five. Clear है? एक बार दोबारा से देखिए, cos t का आप इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे तो हमें पता, सॉरी लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे तो हमें पता है कि cos A T का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कितना होता है, p upon p square plus a square. A की वैल्यू वन है तो पी स्क्वायर प्लस वन आ गया। चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी का यूज करोगे तो ये किसके इक्वल होता है, one upon a and p upon a, function of p upon a. तो वन अपॉन ए की वैल्यू फाइव है और जो आपके पास फंक्शन ऑफ पी आया उसमें पी के प्लेस पे क्या पुट किया हमने, p upon five and then इसको सोल्व किया तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, नोट करिए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, inverse Laplace transform of one upon p plus two into p minus one का होल स्क्वायर। इसका क्या करना है आपको, इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है। तो सबसे पहले इसको क्या करना पड़ेगा, पार्शियल फ्रैक्शन से सॉल्व। क्वेश्चन है ये आपका, चैप्टर है inverse Laplace transform exercise two के क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट मैंने आपको क्लास में ही कराया था और सेकंड पार्ट मैंने आपको होमवर्क से करने के लिए दिया था। जिनका हो गया अच्छी बात है, जिनका नहीं हुआ है वो एक बार देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आपके पास में टर्म है one upon p plus two into p minus one का होल स्क्वायर। इसको आप किससे सॉल्व करोगे, पार्शियल फ्रैक्शन से। तो लिख देना बाय पार्शियल फ्रैक्शन। इसकी पार्शियल फ्रैक्शन तोड़ोगे किस फॉर्म में आएगी, a upon p plus two plus b upon p minus one plus c upon p minus one का होल स्क्वायर। यहाँ से इसको सॉल्व करोगे, इधर टर्म चलेगी one upon p plus two into p minus one का होल स्क्वायर। यहाँ से सॉल्व करोगे एल सी एम कितना आएगा, p plus two into p minus one का होल स्क्वायर। इससे डिवाइड करोगे तो इसकी मल्टीप्लाई में कितना जाएगा, p minus one का होल स्क्वायर। इसकी मल्टीप्लाई में कितना जाएगा यहाँ से, b into p plus two into p minus one. Equation solve करनी आप सभी को आती है। इसको डिवाइड करोगे तो प्लस सी की मल्टीप्लाई में कितना जाएगा, p plus two. ठीक है, यहाँ से देखिए इससे ये वाली टर्म कैंसिल आउट, तो वन किसके इक्वल आ जाएगा, a into p minus one का whole square plus b into p plus two into p minus one plus c into p plus two. अब आपको यहाँ से क्या करनी है, a b और c की वैल्यूज निकालनी है। तो जरा एक बात बताइए मुझे, अगर मैं आपसे कहूँ कि p की वैल्यू वन पुट कर दो, यदि आप p is equals to one put करोगे तो ये टर्म जीरो, ये कंप्लीट टर्म जीरो, आपके पास वैल्यू किसकी आ जाएगी, c की।
तो if p is equals to one then one किसके इक्वल आएगा, c into one के प्लेस पे, p के प्लेस पे वन पुट करोगे तो वन प्लस टू, तो one into two and one three c. So implies that यहाँ से c की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन थ्री आ जाएगी। इफ ये तो c की वैल्यू आई, अभी हमें किसकी चाहिए और b की वैल्यू और चाहिए, तो अगर हम p के प्लेस पे माइनस टू पुट कर दें, कितना पुट कर दें, माइनस टू, ये वाली टर्म जीरो, ये टर्म जीरो, हमारे पास में किसकी वैल्यू आ जाएगी, ए की। तो लिख देंगे if p is equals to minus two then यहाँ से वैल्यू देखना कितनी आएगी, one is equals to a into minus two और माइनस माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस थ्री। माइनस थ्री का अगर आप स्क्वायर करोगे तो माइनस थ्री का स्क्वायर करने पे क्या आएगा आपके पास में, माइनस का स्क्वायर प्लस और थ्री का स्क्वायर नाइन। सो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, वन अपॉन नाइन। ए की वैल्यू भी आ गई, सी की वैल्यू भी आ गई। वैल्यू किसकी चाहिए अभी हमें, बी की वैल्यू और चाहिए, तो क्या करेंगे हम, इनको सॉल्व कर लेंगे, वैल्यू पुट करके सॉल्व कर लो। एक और चीज देख लो, P का ऐसा मान रखने पे जो यहाँ पे हमारी ये वाली टर्म जीरो ना हो। सपोज that हमने p is equals to minus one रख दिया, तो उस कंडीशन में देखना वैल्यू कितनी आएगी, one is equals to a की वैल्यू कितनी है वन अपॉन नाइन, यहाँ पे माइनस वन पुट करोगे, minus one minus one minus two, minus two का स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा फोर, फिर प्लस b into P के प्लेस पे माइनस वन पुट करोगे, माइनस वन प्लस टू कितना आ जाएगा वन, और माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस के टू। सी की वैल्यू कितनी आई थी वन अपॉन थ्री, पी के प्लेस पे माइनस वन पुट करोगे तो ये भी कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। यहाँ से सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा four upon nine plus one upon three और माइनस के टू बी। इन वैल्यूज को सॉल्व कर लोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे आपका नाइन, फोर प्लस थ्री, तो फोर और थ्री यानी कि seven upon nine minus two b. So यहाँ से आगे देखना one minus seven upon nine और is equals to में कितना आ जाएगा माइनस टू बी। इसको सॉल्व करोगे नाइन में से सेवन जाएंगे two upon nine is equals to minus two b. Two से आपका टू कैंसिल आउट, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में माइनस के वन अपॉन नाइन। इसको चाहे तो लेट कर लेना क्या इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू भी आपको मिल चुकी, बी की वैल्यू भी मिल चुकी और सी की वैल्यू भी मिल चुकी। ए बी और सी की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में आप पुट करोगे। एक बार पहले यहाँ तक सॉल्व कीजिए। तो यहाँ से आगे देखना, लिख दोगे on putting the value of A B and C In equation first. तो यहाँ से आपके पास में टर्म कितनी आ जाएगी, ए की वैल्यू कितनी थी वन अपॉन नाइन इंटू में कितना आ जाएगा one upon p plus two, b की वैल्यू कितनी थी माइनस के वन अपॉन नाइन इंटू में टर्म आएगी one upon p minus one, c की वैल्यू कितनी थी वन अपॉन थ्री इंटू में वैल्यू कितनी आ जाएगी पी माइनस वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए वन अपॉन नाइन तो एज it is, ये किसका फॉर्मूला बन रहा है function of p minus a का, तो one upon p minus a का इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसके इक्वल होता है a to the power a t, a की वैल्यू माइनस टू है तो a to the power minus two t minus one upon nine e to the power a की वैल्यू कितनी है वन, तो टर्म आ जाएगी t plus one upon three. इसका इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैसे निकालोगे, function of p minus a का होल स्क्वायर आ रहा है, तो इसमें कौन से थ्योरम अप्लाई करोगे आप, first shifting theorem. First shifting theorem क्या कहते हैं कि फंक्शन ऑफ p का आप इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालोगे और उसमें a to the power a t की मल्टीप्लाई कर दोगे, then आपके पास में function of p minus a का इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म आ जाएगा। तो मैं यहाँ से पूछूं फंक्शन ऑफ p क्या होगा, p minus one के प्लेस पे आप लोग क्या पुट कर दोगे, p put कर दोगे। तो वन अपॉन p का इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है, t होता है, तो t और इसमें मल्टीप्लाई करोगे आप किसकी, e to the power a t की, तो e to the power a t, a की वैल्यू कितनी है वन, तो टर्म कितनी आ जाएगी e to the power t। यहाँ से मैं पूछूं वन अपॉन नाइन आप कॉमन ले सकते हो, इन दोनों टर्म में से e to the power t common ले सकते हो, तो इसमें से e to the power t common लिया, यहाँ से कितना बचेगा आपके पास में थ्री टी, और यहाँ से टर्म कितनी बच जाएगी माइनस के वन, एंड यहाँ से आपके पास में कितना बचेगा plus e to the power minus के two t, and that is our required answer. Clear है, नोट करिए। इसके बाद में एग्जाम्पल नंबर इलेवन देखिए, लाप्लास ट्रांसफॉर्म वाले चैप्टर का क्वेश्चन क्या है, using first shifting theorem evaluate Laplace transform of e to the power sixty t plus two का होल स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करना है आपको। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, यहाँ पे कौन सी करना है आपको, first shifting theorem. First shifting theorem क्या कहती है कि आपको सबसे पहले फंक्शन ऑफ टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकाल लेना है, उसके बाद में आप क्या करोगे, कंप्लीट फंक्शन का निकालोगे। तो फंक्शन ऑफ टी यानी कि टी प्लस टू का होल स्क्वायर का, तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला ओपन कर दो, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का कितना हो जाएगा, a square plus b square plus four a b, तो टर्म आ गई ये वाली। अब इनका सबका अलग अलग लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकाल दोगे, टी स्क्वायर का अलग, फोर टी का अलग और फोर का अलग। तो एक बार यहाँ से आगे देखना जरा, यहाँ पे देखिए जब आप टी स्क्वायर का करोगे तो टर्म कितनी आएगी आपके पास में, factorial two upon p cube plus four into किसका करोगे आप, फोर टी का करोगे तो कितना आ जाएगा factorial one upon p square plus four का करोगे, आपको पता है वन का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कितना होता है वन अपॉन पी, तो टर्म कितनी आ जाएगी वन अपॉन पी आ जाएगी। सॉल्व कर लोगे, एल सी एम लोगे कितना आ जाएगा पी क्यूब, तो ऊपर वाली टर्म्स को सॉल्व कर दोगे ये आ जाएगा आपके पास में किसकी वैल्यू, फंक्शन ऑफ पी की वैल्यू आ जाएगी। Then उसके बाद में आप क्या करोगे, यहाँ से फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई करोगे। फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम क्या कहती है कि फंक्शन में अगर आपके पास में आपको लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है किसका, e to the power a t function of t का, तो किसके इक्वल होता है function of p minus a. और ए की वैल्यू आप कहाँ से देखते हो, यहाँ से। टी का कोफिशिएंट कितना है, सिक्स है, इसका मतलब ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्स, तो टर्म कितनी आ जाएगी पी माइनस सिक्स। यानी कि जो आपके पास में फंक्शन ऑफ पी आया उसमें पी के प्लेस पे आप लोग क्या पुट करोगे, पी माइनस सिक्स पुट करोगे एंड then इसको सॉल्व कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा ये वाला। इसमें पहले क्या करोगे, इस फोर के अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे और यहाँ पे ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर ओपन कर दोगे फोर की मल्टीप्लाई करके, then complete को सॉल्व करोगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं था, एक बार दोबारा से करके देखना, आपकी कहीं कैलकुलेशन में मिस्टेक हुई होगी, then आपका आंसर आ जाएगा। ठीक, देखिए इसके बाद में एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी थ्री है इनवर्स लाप्लास वाले चैप्टर का आपका। तो क्वेश्चन क्या है, show that integration limit zero to infinity cos x square d x is equals to one by two under root pi by two. तो इसका सॉल्यूशन करोगे, सबसे पहले आप क्या निकालोगे, फंक्शन ऑफ टी की वैल्यू निकालोगे। तो फंक्शन ऑफ टी कैसे निकलेगा, जब आप एक्स स्क्वायर में टी की मल्टीप्लाई कर दोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी, cos t x square into d x. तो हमें क्या निकालना है, लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है किसका, फंक्शन ऑफ टी का। तो हमें पता है कि Laplace transform of function of t किसके इक्वल होता है, integration limit zero to infinity to the power minus p t function of t into d t. ये फॉर्मूला आपको इससे पहले वाले चैप्टर में कराया था मैंने। तो यहाँ से देखिए फंक्शन ऑफ टी के प्लेस पे क्या वैल्यू रख देंगे, जो हमने यहाँ पे फंक्शन ऑफ टी की वैल्यू निकाली, तो फंक्शन ऑफ टी के प्लेस पे ये वाली वैल्यू पुट कर दोगे इंटू डी टी। अब ये e to the power minus p t आप इसकी मल्टीप्लाई में भी तो लिख सकते हो भाई, इंटीग्रेशन से बाहर कोई टर्म है मल्टीप्लाई में तो उसको अंदर लिख दो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो जब आप इसको अंदर लिखोगे तो ये टर्म कुछ इस फॉर्म में बन जाएगी। अब यहाँ से आगे देखिए, जब यहाँ पे हमने क्या लिखा था, e to the power minus p t function of t into d t, इसका इंटीग्रेशन था लिमिट जीरो टू इन्फिनिटी, तो ये टर्म किसके इक्वल थी, Laplace transform of function of t के इक्वल थी। अब यहाँ पे अगर आप देखो e to the power minus p t as it is है, इंटीग्रेशन भी है, डी टी भी है, बट फंक्शन ऑफ टी के प्लेस पे कितना है, कोस टी एक्स स्क्वायर। तो क्या इसको आप ऐसे नहीं लिख सकते भाई, यहाँ पे फंक्शन ऑफ टी था, यहाँ पे भी फंक्शन ऑफ टी था, तो हमको इस, हम इसको क्या लिख सकते हैं, Laplace transform of cos t x square. ठीक है, अब आप सभी को पता है कोस ए टी का, ए कितना है यहाँ पे आपका एक्स स्क्वायर और टी आपका टी ही है। कोस ए टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है, p upon p square plus x square. तो p upon p square plus a square की वैल्यू यहाँ से देखिए ए की वैल्यू कितनी है एक्स स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा x to the power four, तो ये वाली टर्म आ जाएगी। यहाँ से क्या करोगे, आपको इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, तो डायरेक्टली तो ये सॉल्व होगा नहीं, तो हम यहाँ पे मान लेंगे क्या, x is equals to root p tan theta. X की वैल्यू कितनी मानोगे, रूट पी टेन थीटा, इसका आप डिफ्रेंशिएशन कर दोगे थीटा के रिस्पेक्ट में, तो इधर टर्म आ जाएगी d x upon d theta, तो जो अपॉन का डी थीटा रहेगा वो उधर आपका मल्टीप्लाई में चला जाएगा।
ये रूट में है टर्म, तो रूट में अगर पावर एन है, एक्स की पावर एन का डिफरेंशिएशन कितना होता है, एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन, तो वन अपॉन टू पहले तो आगे आ जाएगा, फिर पावर में से करोगे minus one, one by two minus one कितना बचेगा, माइनस वन बाई टू, तो नीचे आके प्लस का वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि ये वाली टर्म नीचे आके रूट में हो जाएगी, रूट पी टेन थीटा। अब पी टेन थीटा का आप दोबारा से डिफरेंशिएशन करोगे तो पी तो कॉन्स्टेंट टर्म है, टेन थीटा का करोगे कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, माइनस फिर आप टेन थीटा को एज it is रखोगे, पी का करोगे, पी कांस्टेंट टर्म होगी उसका जीरो, तो नेक्स्ट वाली टर्म तो जीरो, तो इसका मतलब आपके पास में इसका डिफरेंशिएशन करके क्या आ जाएगा, ये वाली वैल्यू आ जाएगी। ये वैल्यू आप किस में पुट करोगे, यहाँ पे पुट करोगे। देखिए वन अपॉन रूट पी तो एज it is है, रूट का टेन थीटा भी एज it is. अब आप ऊपर वाली टर्म देखिए, जब आप इसमें वैल्यू पुट करोगे x की पावर फोर है, हमें पता है x की वैल्यू ये है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, p tan theta, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, p square sorry x square की वैल्यू ये है तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर यानी कि x की पावर फोर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, p tan theta का स्क्वायर आ जाएगा। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, p square tan square theta, p से p square tan square theta यहाँ पे भी होगा और यहाँ पे भी है, तो p square p square common ले लोगे, अंदर कितना बचेगा one plus tan square theta बचेगा नहीं बचेगा। अब एक बात बताइए, ऊपर टर्म कितनी है, p है, और ये वाला p भी आपका ऊपर जाएगा, तो पी स्क्वायर पी स्क्वायर से पी स्क्वायर कैंसिल आउट, नीचे टर्म बनेगी one plus tan square theta यानी कि सेक स्क्वायर थीटा, और एक डिफ्रेंशिएशन वाला सेक स्क्वायर थीटा जाएगा तो सेक स्क्वायर थीटा से आपका sec square theta cancel out हो जाएगा, तो ओनली टर्म कितनी बचेगी one upon root tan theta, और ये one upon two root p तो आपका पहले से ही बाहर है। लिमिट आप निकाल लोगे, जब x की वैल्यू जीरो थी तो थीटा की वैल्यू भी कितनी आएगी, जीरो आएगी, और जब x की वैल्यू इन्फिनिटी पुट करोगे तो थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से पाई बाय टू आ जाएगी। ठीक है भाई, बाहर जागरण है तो इस वजह से थोड़ी शोर की आपको आवाज़ आ रही होगी, अगर मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी तो आपका लेक्चर आज का भी रह जाएगा, तो इस वजह से थोड़ा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। सो, उसके बाद में यहाँ से देखिए, अब root sine root tan theta है, रूट टेन थीटा को आप क्या लिख सकते हो, sine theta upon cos theta लिख सकते हो। कॉस थीटा आपका ऊपर चला जाएगा और पावर रूट में है तो पावर ऊपर जाएगी तो कितनी होगी, कॉस की power one by two into theta, और अपॉन में कितना रहेगा, साइन थीटा की पावर वन बाई टू, तो पावर आप ऊपर लेके जाओगे तो माइनस में चेंज हो जाएगी, तो क्या आ जाएगा, साइन की power minus one by two theta into cos one by two theta into d theta. यहाँ पे आप कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, बीटा एम एन वाला फॉर्मूला लगाओगे, then इसको यहाँ से सॉल्व करोगे तो आपके पास में टर्म कितनी आ जाएगी, एक सेकंड, यहाँ से आगे देखेगा, यहाँ से आपके पास में टर्म कितनी आ गई, one upon two root p, उसमें बीटा एम एन वाला फॉर्मूला लगाओगे तो आपके पास में ये टर्म आ जाएगी। यहाँ से देखिए आपको पता है गामा वन की वैल्यू वन होती है तो वन की टू में मल्टीप्लाई करोगे टू एंड इनको सॉल्व कर दोगे तो इसको थ्री बाय फोर को आप क्या लिख सकते हो, one minus one by four की फॉर्म में लिख सकते हो, नहीं लिख सकते, तो यहाँ से टर्म आ जाएगी वन माइनस के वन बाय फोर, इसको सॉल्व कर दोगे तो दो दूनी चार, अपॉन में कितना आ जाएगा फोर रूट पी। और यहाँ से देखिए किसका फॉर्मूला बन रहा है, जब आपको बीटा एंड गामा फंक्शंस कराया तो उसी में ये फॉर्मूला भी लिखवाया था कि गामा पी Into gamma one minus P किसके इक्वल होता है, pi upon sine P pi के। तो ये वही वाली फॉर्म बन रही है, पी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे वन बाय फोर, तो ये टर्म किसके इक्वल आ जाएगी, पाई अपॉन साइन, पी की जगह कितना आ जाएगा वन बाय फोर पाई। इसको सॉल्व कर लोगे, आप सभी को पता है साइन पाई बाय फोर की वैल्यू कितनी होती है, साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होगी वन अपॉन रूट टू, तो वन अपॉन रूट टू आपका ऊपर जाएगा, तो टर्म कितनी आ जाएगी आपके पास में टू रूट टू पी हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ से आगे देखिए इसको सॉल्व करोगे pi upon two root pi तो आपका as it is, inverse Laplace transform निकाल लेंगे किसका, वन अपॉन पी का, और पी रूट के अंदर है यानी कि पी की पावर वन बाय टू का। अब पी की पावर कैसी है, वन बाय टू है, तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा आपका, टी की power n minus one upon gamma n का लगेगा, क्योंकि वन बाय टू कैसा है आपका माइनस, मतलब आपका पॉजिटिव इंटीजर तो नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव के समथिंग आपकी वैल्यू बैठेगी, तो उस कंडीशन में आप कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, t to the power n minus one upon gamma n का। तो यहाँ से आपके पास में टर्म कितनी आ जाएगी, गामा वन बाई टू। यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे वन बाई टू टी की power one by two minus one, यानी कि टी की power minus one by two, तो अपॉन में आएगा तो प्लस के वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि रूट टी हो जाएगा नीचे, रूट टू आपका ऑलरेडी है, हमें पता है गामा वन बाई टू किसके इक्वल होता है, रूट पाई के इक्वल होता है, तो ऊपर पाई नीचे रूट पाई, रूट पाई से पाई कैंसिल आउट करोगे कितना आ जाएगा, रूट पाई आ जाएगा ऊपर, तो टर्म आपके पास में ये आ जाएगी। और हम इंटीग्रेशन लेंगे किसका चल रहे थे, zero to infinity cos t x square d x का किसके इक्वल आ जाएगा, इस वाली टर्म के इक्वल आ जाएगा। सो now taking, अगर आप t is equals to one ले लेते हो तो उस कंडीशन में cos x square d x का किसके इक्वल आ जाएगा, इंटीग्रेशन इसके इक्वल आ जाएगा। T is equals to one क्यों लिया, क्योंकि हमें एक्चुअल में फाइंड किसका करना था, Laplace transform cos x square का करना था, तो इसलिए हमने लास्ट में t is equals to one ले लिया, then इसको सोल्व करा तो हमारा ये आंसर आ गया, ठीक है। इसी के साथ में बच्चा इस वाली वीडियो में बस इतना ही। जितने भी आपके डाउट्स थे वो सभी मैंने कोशिश की आप सभी के क्लियर हो गए होंगे। अगर किसी भी स्टूडेंट का कोई भी डाउट अलग से रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, फिर आपकी किसी दिन doubt class होगी then मैं उसमें क्लियर करा दूंगी। और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में ये बता दिया कीजिए कि जी इस स्टेप में हमें ये वाली चीज़ समझ में नहीं आ रही, मैं आपको तभी बता दिया करूँगी। बाकी इस video में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देना। अगर आप चैनल पर नए हो या फिर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ बच्चों, आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो आपका कल से स्टार्ट होगा, फर्स्ट बुक में भी और सेकंड बुक में भी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।